हेलो एवरीवन, welcome to एक बार फिर से। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम hp gk के क्वेश्चन कवर करेंगे। तो ये क्लास आपके लिए मोस्टली इम्पोर्टेंट रहेगी, जो भी आगे हिमाचल प्रदेश की अपकमिंग परीक्षाएं होंगी। चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। अगर आप आज की वीडियो की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर। और दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। किन्नर देश पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो बात करते हैं किन्नर देश बुक की, इज रिटन बाय, तो किसके द्वारा लिखी गई है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा राहुल सांकृत्यायन ने, ऑप्शन बी। बात करते हैं राहुल सांकृत्यायन की, तो इन्होंने एक और पुस्तक लिखी थी, उसका नाम है हिमाचल परिचय। बात करते हैं टी एस नेगी की, तो इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है? एस टी ऑफ हिमाचल प्रदेश। बात करते हैं राम राहुल की, तो हिमालयन वंडरलैंड। रणजोर सिंह, तो रणजोर सिंह ने कौन सी पुस्तक लिखी है? तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। क्वेश्चन नंबर 103, तो इसमें यह पूछता है कि हिमाचल प्रदेश का ओल्डेस्ट हाइड्रो प्रोजेक्ट तो कौन सा है? शैनन, नाथपा झाकरी, कड़छम बांगटू, चमेरा। तो सबसे पुराना हमें देखने को मिलता है Shannon. Which district in Himachal Pradesh is the highest producer of mango? तो बात करते हैं आम की, सबसे बड़ा उत्पादक जिला हिमाचल प्रदेश का कौन सा है? कांगड़ा, सोलन, शिमला, मंडी। तो इसका जो राइट आंसर होगा option A Kangra. Question number 105, तो इसमें यह पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर Indian Institute of Advance Studies स्थित है? तो बात करते हैं Indian Institute of Advance Study की, तो ये हमें देखने को मिलती है समरिल शिमला में।
तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। कटोच वंश का संबंध किससे था? तो बात करते हैं कटोच वंश की। तो इसका जो संबंध किससे था? हमीरपुर से। हमीरपुर जिले का नदौन कस्बा किस नदी के किनारे बसा है? तो बात करते हैं नदौन कस्बे की। सतलुज, रावी, ब्यास, उहुल। तो राइट आंसर होगा Beas, option C. Question number four, इसमें यह पूछा गया कि हमीरपुर की स्थापना किसने की थी? तो बात करते हैं हमीरपुर की। तो इसकी जो स्थापना की गई थी हमीरचंद के द्वारा सतारह सौ ईस्वी में। सिरमौर राज्य का संस्थापक कौन था? तो बात करते हैं सिरमौर राज्य की। तो कौन था? राजा रसालू। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो इसमें यह पूछता है कि सिरमौर रियासत का अंतिम शासक कौन बता सॉरी सिरमौर रियासत का अंतिम शासक कौन था? तो कौन था? राजेंद्र प्रकाश। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिरमौर रियासती प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो बात करते हैं सिरमौर रियासती प्रजामंडल की स्थापना। तो ये हमें देखने को मिलती थी उन्नीस सौ चौतालीस में। ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में सिरमौर राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो बात करते हैं सिरमौर राज्य की राजधानी, तो ग्यारह सौ पचानवे में कहाँ पर थी? तो ये थी Rajban, option A. Question number eighteen, Kyang लोक नृत्य मुख्यतः हिमाचल प्रदेश के किस जिले से जुड़ा है? तो बात करते हैं क्यांग लोक नृत्य की। तो इसका जो संबंध हमें देखने मिलता है किन्नौर से। किन्नौर में कुछ और भी लोक नृत्य किए जाते हैं, उनकी भी बात कर लेते हैं, जैसे राक्षस नृत्य हो गया, शाम्ब हो गया, बाक्यांग हो गया, वयंगशु हो गया, जातरू, क्यांग, जापरो हो गया। बात करते हैं सिरमौर की। तो सिरमौर में जैसे बिरसू हो गया, घी हो गया, नाटी, रासा हो गया, जूरी, बुढ़ा हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्यांग, बक्यांग और बनगशु किस जिले के लोक नृत्य हैं?
तो इसका जो सही आंसर होगा किन्नौर, ऑप्शन ए। बात करते हैं लाहौल स्पीति की। तो लाहौल स्पीति के नृत्य जैसे शांद हो गया, शाबू, लंगदरमा हो गया। शिमला, तो शिमला में लोक नृत्य जैसे हमें घी देखने को मिलता है, माला हो गया, बूरा हो गया, सिंह जुब्बल हो गया, ठोड़ा हो गया, शुहारा हो गया। कुल्लू, तो कुल्लू की बात करते हैं तो कुल्लू में जैसे कड़थी लोक नृत्य, डीली, रुजका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बाठना किस जिले का लोकनाटक है? तो बात करते हैं बाठना की। तो इसका जो राइट आंसर होगा option C Mandi. Question number twenty one, Mohona किस जिले का प्रसिद्ध लोकगीत है? तो बात करते हैं मोहना की। तो राइट आंसर होगा बिलासपुर, ऑप्शन बी। रेणुका रिश्ते में ऋषि जमदग्नि की क्या लगती थी? तो बात करते हैं रेणुका की, तो क्या लगती थी? पत्नी, ऑप्शन बी। कौन सा ऋषि हिमाचल प्रदेश से कौन सा ऋषि सॉरी कौन सा ऋषि हिमाचल प्रदेश से संबंध नहीं रहा? तो व्यास, वाल्मीकि, मार्कंडेय, लोमेश। तो राइट आंसर होगा वाल्मीकि, इनका संबंध नहीं रहा। कुल्लू जिले का निर्माण किससे संबंध रखता है? तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की, कुल्लू जिले का निर्माण। तो विश्वामित्र, परशुराम, जमदग्नि, वशिष्ठ ऋषि। तो राइट आंसर होगा Parshuram, option B. Question number eighteen, Bushahr रियासत की कुल देवी कौन है? तो बात करते हैं बुशर रियासत की, तो कुल देवी कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा option D Mahishasuramardini. Question number nineteen, Jamru देवता की पूजा कहाँ होती है? तो बात करते हैं जमरू देवता की पूजा, तो ये हमें देखने को मिलती है मलाना में, ऑप्शन सी। और दोस्तों कमेंट करके बताना मिलाना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पड़ता है।
तो चलिए आगे बात करते हैं प्राचीन नेम और वर्तमान नेम की। तो सुंदरनगर का प्राचीन नेम, सॉरी सुंदरनगर का प्राचीन नेम तो क्या है? बनेड़। बात करते हैं बैजनाथ की, तो इसका जो प्राचीन नेम क्या है? किरग्राम। फिर बिलासपुर हो गया, ब्यासपुर हो गया। सराहन किसका है? शोनितपुर का। ऊना का जसवान हो गया, नूरपुर का दमेरी। भरमौर किसका है? ब्रह्मापुर का। कांगड़ा त्रिगत का हो गया, कुल्लू कुल्लूत का हो गया, नालागढ़ हंडूर का, किन्नौर का चीनी। दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।